अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं टेंथ क्लास chemistry के important long questions. Ten question होंगे। इन टेन क्वेश्चन को अगर आप अच्छी तरीके से तैयार कर लेते हैं तो इंशाल्लाह आप जो है chemistry के लॉन्ग क्वेश्चनों में से आप फुल बटा फुल मार्क्स हासिल करेंगे। ठीक है, तो इन गेस पेपर्स में तीन पोर्शन बनाए गए हैं, पेयर वन, पेयर टू और पेयर थ्री। इन तीनों पेयर में से आपने कोई से भी दो पेयर सेलेक्ट कर लेने हैं और उनके अंदर जो पांच पांच क्वेश्चन हैं वो आपने तैयार कर लेने हैं। तो इंशाल्लाह जो है आपका पेपर फुल बटा फुल सॉल्व हो जाएगा लॉन्ग क्वेश्चन वाला पोर्शन जो है। तो पेयर नंबर वन की बात करें तो पेयर नंबर वन का क्वेश्चन नंबर वन जो है हमारे पास दर्ज ज़ैल की माइक्रोस्कोपिक खसूसियात बयान करें। Write microscopic properties of following. Number one है हमारे पास फॉरवर्ड एंड रिवर्स रिएक्शन और नंबर टू है डायनामिक एक्विलिब्रियम। और इसका जो बी पोर्शन होगा वो बी पोर्शन हो सकता है write the properties of water, पानी की खसूसियात बयान करें। इसी तरह से हमारे पास नेक्स्ट जो है लॉन्ग क्वेश्चन नंबर टू जो है उसमें हमारे पास लॉन्ग क्वेश्चन नंबर टू में हमारे पास लॉ ऑफ मास एक्शन से क्या मुराद है, एक जनरल मसावात की मदद से एक्विलिब्रियम कांस्टेंट एक्सप्रेशन हासिल करें। सवाल नंबर ए इसका ऑप्शन ये है और इसका बी ऑप्शन जो है हमारे पास टेम्परेरी और परमानेंट हार्डनेस को कैसे दूर किया जा सकता है और इसके एक तरीका भी बयान करें। ठीक है, और अगर English medium जो स्टूडेंट हैं उनके लिए state law of mass actions and derive expressions for the equilibrium constant with the help of general equation. और बी पोर्शन जो है इसका होगा how temporary and permanent hardness of water can be removed, explain one method for each. और क्वेश्चन नंबर जो थ्री है, क्वेश्चन नंबर थ्री हमारे पास है ग्राफ और मिसाल की मदद से रिवर्सिबल रिएक्शंस की वजाहत करें। ठीक है, explain the reversible reactions with the help of graph and an example. और इसका बी पोर्शन जो है explain how polar nature of water help to dissolve different substances, पानी की पोलर नेचर किस तरह मुख्तलिफ अशिया को पानी में हल करने में मदद देती है। तो सवाल नंबर तीन इसका ये हो जाएगा। और इसी तरह से सवाल नंबर चार जो है वो इसका देखते हैं। सवाल नंबर चार के अंदर है हमारे पास ए इसका ऑप्शन है describe equilibrium constant and its units with suitable examples, मिसालों की मदद से एक्विलिब्रियम कांस्टेंट की तारीफ करें और यूनिट्स को भी बयान करें। ठीक है, और इसका बी पोर्शन जो differentiate between hard and soft water, also explain causes of hardness of water, और हार्ड और सॉफ्ट वाटर में फ़र्क बयान करें और पानी की हार्डनेस की वजूहात भी बयान करें। और क्वेश्चन नंबर फाइव जो है, क्वेश्चन नंबर फाइव है discuss importance of equilibrium constant, equilibrium constant की अहमियत बयान करें। और इसका बी पोर्शन जो है explain water borne diseases any five, कोई भी पांच जो है वाटर बॉर्न बीमारियां जो हैं वो आपने बयान करनी है। इस तरह ये पोर्शन पेयर नंबर वन जो है वो आपका मुकम्मल हो जाता है। इसमें पांच क्वेश्चन हैं, ये पेयर आप कर लें और या इसके साथ जो है एक और पेयर करना पड़ेगा वो टू कर सकते हैं आप या थ्री वाला पेयर कर सकते हैं।
नेक्स्ट जो है हमारे पास पेयर नंबर टू है। इस पेयर नंबर टू में क्वेश्चन नंबर वन है, इसका discuss manufacturing of sodium carbonate by Solvay process with flow sheet diagram, also discuss importance of this process. ठीक है, सॉल्वे प्रोसेस, उसके तैयारी का तरीका और उसका जो है फ्लो शीट डायग्राम बनानी है और उसकी अहमियत बयान करनी है आपने। और B portion is define and classify hydrocarbons, hydrocarbons की तारीफ करें और उनकी क्लासिफिकेशन करें। और क्वेश्चन नंबर टू जो है discuss manufacturing of urea with the help of flow sheet diagrams, also describe its importance. Urea की फ्लो शीट डायग्राम की मदद से तैयारी बयान करें और इसकी अहमियत भी है बयान करें। और इसका बी वाला पोर्शन जो है describe physical properties of alkanes with its uses, alkanes की तबी खसूसियात और उनके इस्तेमालात जो है वो बयान करें। और क्वेश्चन नंबर थ्री हमारे पास describe various process involve in the concentration of ore, और कंसंट्रेशन में जो मुख्तलिफ तरीक़ाकार शामिल हैं वो आपने उनकी वजाहत करनी है। क्वेश्चन नंबर थ्री का जो बी पोर्शन है explain halogenation of methane in diffused and direct sunlight, सूरज की मदम और तेज़ रोशनी में मीथेन की हैलोजनेशन बयान करनी है। और इसी तरह से जो है क्वेश्चन नंबर फोर जो है हमारे पास, क्वेश्चन नंबर फोर को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर में हमारे पास ए इसका ऑप्शन है how a metal is defined, explain in detail, एक मेटल को कैसे डिफाइन किया जाता है तफसील से बयान करें। और इसका बी पोर्शन जो है write uses and physical properties of alkynes, ठीक है, अल्काइंस की तबीई खसूसियात और इस्तेमालात बयान करें। और क्वेश्चन नंबर फाइव जो है उसका ए ऑप्शन है write a note on petroleum distillation process, petroleum के फ्रैक्शन डिस्टिलेशन की अमल की वजाहत करें। और बी पोर्शन है give any two methods of preparation for alkenes and alkanes, alkenes और अल्केन्स की तैयारी के दो तरीके बयान करें। तो पेयर टू के जो हैं ये फाइव क्वेश्चन हैं, इनमें से ये सारे फाइव क्वेश्चन आप तैयार कर लें और इसी तरह से ऊपर से पेयर नंबर वन आप तैयार कर सकते हैं। अगर ये दो पेयर आप तैयार कर लेते हैं तो टोटल टेन क्वेश्चन बनते हैं। इन टेन क्वेश्चन को ही आप अच्छी तरीके से तैयार कर लें तो इंशाल्लाह आपका जो लॉन्ग क्वेश्चन वाला पोर्शन है वो फुल बटा फुल सॉल्व हो जाएगा। और अगर इसके अलावा आप तीसरा पेयर तैयार करना चाहते हैं तो तीसरे पेयर को देखते हैं उसमें कौन से फाइव क्वेश्चन हैं। नेक्स्ट जो है पेयर नंबर तो पार्ट थ्री जो है हमारे पास, इस पार्ट थ्री में जो है ये भी पार्ट आप कर सकते हैं इस या इसके पांच क्वेश्चन कर सकते हैं। इन टोटल पंद्रह क्वेश्चन में से आपने सिर्फ दस क्वेश्चन करने हैं, या पेयर वन और टू के कर लें या वन थ्री के कर लें या टू थ्री के कर लें, कोई से भी आपने दस क्वेश्चन करने हैं तो इंशाल्लाह आपका पेपर फुल बटा फुल सॉल्व होगा। इसका जो है क्वेश्चन नंबर वन का ए पोर्शन जो है हमारे पास write down the sources and uses of hydrocarbons, hydrocarbons के सोर्सेज और उनके इस्तेमालात बयान करें। और बी पोर्शन है write general properties of acid and bases, acid और बेसिस की जनरल खसूसियात बयान करें। और इसका बी क्वेश्चन नंबर टू जो है उसका ए पोर्शन है What are vitamins, explain two types of vitamin. Vitamins क्या हैं, इनकी दो टाइप्स बयान करनी है। और इसका बी पोर्शन जो है What are salts, write methods of their preparation. Salts क्या हैं, इनकी तैयारी का तरीका कार बयान करें। और क्वेश्चन नंबर थ्री है हमारे पास Write down sources and uses of lipids. Lipid के सोर्सेज और यूजेस बयान करने हैं। और B portion describe Arrhenius concept of acid base, Arrhenius का एसिड बेस कंसेप्ट बयान करना है। और क्वेश्चन नंबर फोर जो है उसका ए पोर्शन है What is protein, what types of elements are present in it, write down their sources and uses. Proteins क्या हैं, इनमें किस किस्म की एलिमेंट्स पाए जाते हैं और उनके सोर्सेज और इस्तेमालात बयान करें। उसका बी पोर्शन जो है वो write chemical reactions of acids, acids के जो है कीमियाई तामुलात लिखने हैं। और क्वेश्चन नंबर फाइव जो है, क्वेश्चन नंबर फाइव में जो है उसका ए पोर्शन जो है write difference between DNA and RNA, DNA और आरएनए में फ़र्क बयान करें। और बी पोर्शन है इसका write uses of acid and bases, acid और बेसिस के इस्तेमालात बयान करें। तो स्टूडेंट्स इन क्वेश्चंस को आप अच्छे तरीके से तैयार कर लें। इसके अलावा जो है हमारे चैनल के ऊपर इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन भी अपलोड कर दिए गए हैं, उनको भी आप जाके देख सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल R.R Educate पर न्यू हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और तमाम पेपर्स हासिल करने के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें।